सब्सक्राइब कीजिए ग्रीन किचन हिंदी चैनल को और बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे आपको हमारे नए वीडियोस के बारे में जानकारी मिलती रहेगी। नमस्कार, ग्रीन किचन में आज हम बनाएँगे आलू मटर की सब्ज़ी। तो इसके लिए हमने तीन मीडियम साइज़ के आलू धो के बड़े टुकड़ों में काट लिए हैं। आधा कप फ्रेश मटर लिया है, एक बड़ा टमाटर बारीक टुकड़ों में कट कर लिया है, एक बड़े प्याज को बारीक टुकड़ों में कट कर लिया है, थोड़ा कटा हुआ धनिया लेंगे, एक कटी हुई हरी मिर्च लेंगे, एक छोटी चम्मच अदरक लहसुन की पेस्ट लेंगे और इसके अलावा तड़का लगाने के लिए तेल और मसाले लेंगे। तो चलिए बनाते हैं आलू मटर की सब्ज़ी। इसके लिए हम तीन बड़े चम्मच तेल गरम कर लेंगे। तेल गर्म हो गया है, इसमें हम एक चम्मच जीरा सेक लेंगे। जीरा सेक लिया है, अब हम इसमें कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे और कटा हुआ प्याज डाल देंगे। प्याज को हम एक मिनट के लिए भून लेंगे। अब हम इसमें एक चम्मच अदरक लहसुन की पेस्ट डाल देंगे। तो दोनों को हमने अच्छी तरह भून लिया है। अब हम इसमें कटा हुआ आलू डाल देंगे। इसे हम अच्छे से चला लेंगे। ऊपर ऐसे ढक्कन रख के हम इसे दो मिनट के लिए पकने देंगे। दो मिनट हो गए हैं। अब हम इसमें बाकी के मसाले डाल देंगे। फ्रेश मटर डाल देंगे, कटा हुआ टमाटर डाल देंगे, स्वादानुसार नमक डालेंगे, एक चौथाई चम्मच हल्दी डालेंगे, एक चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे, एक चम्मच जीरा पाउडर डालेंगे। इसे हम अच्छे से चला लेंगे और फिर से ये सब्जी में हम इसे ढक्कन रखकर एक मिनट के लिए पकने देंगे। एक मिनट हो गई है। अब हम इसमें आधा छोटी चम्मच गरम मसाला डाल देंगे। तकरीबन एक कप पानी डालेंगे। ढक्कन लगाकर दो सीटी होने तक पकने देंगे। दो सीटी हो गई है। अब हम गैस बंद करेंगे और कुकर ठंडा होने देंगे। तो ये देखिए, प्रेशर रिलीज़ हो गया है। अब हम सब्ज़ी चेक कर लेंगे।
और ये देखिए, सब्ज़ी अच्छे से पक गई है। थोड़ा सा धनिया गार्निशिंग के लिए बचाकर अब हम बाकी का धनिया मिक्स कर देंगे। अभी सब्ज़ी को हम सर्व करेंगे। कटा हुआ धनिया डालकर गार्निश कर लेंगे। तो तैयार है आलू मटर की सब्ज़ी।